हेलो फ्रेंड्स, आज मैं बना रही हूँ आलू और साबूदाना के पापड़। तो यहाँ पर हम आलू का लच्छा वाला पापड़ बनाएँगे और इसके लिए मैंने यहाँ पर लिए हैं दो बड़े साइज़ के आलू और आधी कटोरी लिया है साबूदाना। साबूदाना बड़ा वाला लिया है और इसमें हम डालेंगे चार कटोरी पानी। पानी इस कटोरी से हम नाप कर चार कटोरी डालेंगे, जिस कटोरी से हमने आधी कटोरी साबूदाना लिया है। इससे ज़्यादा पानी हमें नहीं डालना है। साबूदाना को मैंने दो बार साफ़ पानी से धो लिया और फिर तीन घंटे के लिए पानी में भिगो कर रख दिया था। तो मैंने यहाँ पर इसे थोड़े गहरे पानी में भिगो कर रखा है ताकि ये अच्छे से फूल जाए और अब हम इसका ये पानी निकाल देते हैं। एक खाली बर्तन के ऊपर इस तरह से छलनी रख देंगे और अब हम साबूदाना का सारा पानी निकाल देते हैं इस तरह से। अभी मैं इसे साइड में रख देती हूँ। आलू का छिलका उतार कर मैंने इसे कद्दूकस कर लिया है और उसके बाद इसे तीन बार साफ पानी से धो लिया है। अब हम इसे पानी में भिगो कर ही रखेंगे। पानी में अगर हम आलूओं को भिगो कर नहीं रखेंगे तो आलू काले पड़ जाते हैं। आलू का बड़ा लच्छा या बारीक लच्छा आप अपने हिसाब से रख सकते हैं, जैसे आपको पसंद हो। साबूदाना को यहाँ पर मैंने मिक्सर जार में डाल लिया है और अब मैं इसके अंदर डालूँगी आधी कटोरी से भी कम पानी और इसे हम बारीक पीस लेंगे। साबूदाना को मैंने यहाँ पर पीस लिया है, आप देख सकते हैं ये कितना गाढ़ा है। इसे पीसते समय बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालना है, वरना एकदम से ये पतला हो जाएगा। पापड़ का घोल मैं यहाँ पर प्रेशर कुकर में पका रही हूँ क्योंकि इसका तला काफ़ी मोटा है। आप चाहें तो मोटे तले वाली कढ़ाई या तपेली भी ले सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने प्रेशर कुकर को गर्म होने के लिए रख दिया है और अब हम इसके अंदर पानी उबलने के लिए डाल देते हैं। पानी को ढक देते हैं ताकि जल्दी से उबाल आ जाए। पानी में उबाल आ चुकी है तो अभी हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देते हैं और ये साबूदाना जो हमने पीस कर रखा है इसे गर्म पानी में डालेंगे। इसे डालते समय याद रखें कि हमें इसे लगातार चलाना है ताकि इसमें गुठलियाँ ना पड़े। और अभी हम गैस का फ्लेम ऑफ रखेंगे। यहाँ पर मैंने सारा साबूदाना प्रेशर कुकर में डाल लिया है और अभी मैं इसे अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। अभी मैं इसे दो मिनट तक हाई फ्लेम पर पकाने वाली हूँ और पकाते समय हम इसे लगातार चलाते रहेंगे क्योंकि अभी ये गाढ़ा हो जाएगा। दो मिनट के बाद ही इसमें उबाल आ चुकी है और आप देख सकते हैं मैं इसे अभी भी चला रही हूँ। ये थोड़ा सा गाढ़ा हो गया है। मैं यहाँ पर आपको चम्मच से चलाकर दिखा रही हूँ कि साबूदाना का घोल यहाँ पर हमारा कितना गाढ़ा है, आप देख सकते हैं।
आलू का लच्छा जो कि हमने पानी में भिगो कर रखा है, इसका हम पानी निकाल लेते हैं। तो मैं यहाँ इसे इस तरह से छन्नी पर डाल देती हूँ ताकि इसका पानी निकल जाए। उबलते हुए साबूदाना के अंदर अब हम ये आलू का लच्छा भी डाल लेते हैं। इसे मिक्स करते हुए मैं अभी हाई फ्लेम पर पका रही हूँ। आलू का लच्छा डालने से ये घोल थोड़ा सा ठंडा हो गया है। तो अभी मैं इसे हाई फ्लेम पर इसी तरह से मिक्स करते हुए चला रही हूँ। अगर हम इसे चलाएँगे नहीं तो ये तले में चिपक जाएगा। इस समय मैं इसमें डाल रही हूँ आधा छोटा चम्मच नमक। नमक हमें थोड़ा कम ही डालना है और इसे मिक्स कर लेते हैं। दो मिनट के बाद ही इसमें उबाल आ चुकी है। तो अब हम इसे लो फ्लेम पर ढककर पाँच मिनट के लिए पकाएँगे। तो यहाँ पर मैंने लो फ्लेम कर लिया है और इसे ढक देते हैं। इसे बीच-बीच में मैं दो से तीन बार चलाऊँगी ताकि ये तले में चिपक ना जाए। एक मिनट के बाद मैं इसे फिर से चला रही हूँ। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार कम या ज़्यादा रख सकते हैं, लेकिन अगर पापड़ के अंदर नमक ज़्यादा हो जाए तो ये तलने पर लाल हो जाते हैं। तो हो सके तो इसके अंदर पापड़ में नमक हमें कम ही डालना चाहिए। इसे फिर से ढक देते हैं। इस घोल को पकाते हुए मुझे चार मिनट हुए हैं और मैंने लच्छा दबा कर देखा है तो ये लच्छा पक चुका है। तो अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर लेते हैं। अगर आलू का लच्छा बहुत ज़्यादा पक जाएगा तो ये यहाँ पर भूसा होने लगेगा। तो मैं अभी गैस का फ्लेम ऑफ करके इसे थोड़ा सा ठंडा होने देती हूँ। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये कितना गाढ़ा या कितना पतला है। इससे ज़्यादा पतला हमें नहीं रखना है घोल को। हमारा घोल इतना गाढ़ा है। तो अभी मैं इसे इसी तरह से थोड़ा ठंडा होने देती हूँ। शुरू में जब हमने पानी उबलने के लिए रखा तो एक मिनट पानी को उबलने में लगा है। उसके बाद जब हमने उसके अंदर साबूदाना पिसा हुआ डाला, फिर हमने इसे दो मिनट तक पकाया है। इसके बाद जब हमने आलू का लच्छा इसमें डाला, तब उबाल आने में दो मिनट का समय लगा है और फिर मैंने इसे चार मिनट तक आलू के लच्छे को पकाया है। तो हमें यहाँ पर पूरे नौ मिनट का समय लगा है इसे पकाने में।
पापड़ का घोल हमारा थोड़ा ठंडा हो चुका है यहाँ पर तो मैंने इसे दो बराबर भागों में बांट लिया है। एक हिस्सा मैं बिल्कुल सफ़ेद बनाऊँगी और दूसरे वाले में हम मिलाएँगे आधा छोटा चम्मच जीरा, थोड़ी सी लाल मिर्च ली है मैंने खड़ी और जिसे मैंने थोड़ा सा कूट लिया है और ये हरा धनिया। तो हम ये सारी चीज़ें यहाँ मिला लेते हैं। जीरा हमेशा पापड़ के घोल में थोड़ा ठंडा होने के बाद ही मिलाएँ। अगर गरम-गरम के अंदर हम जीरा मिला लेते हैं तो इसके अंदर एकदम से कलर चेंज हो जाता है और पापड़ बनने के बाद काले दिखने लगते हैं। तो यहाँ पर मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। पापड़ मैं प्लास्टिक शीट पर बनाऊँगी। तो यहाँ पर मैंने इस तरह की ये प्लास्टिक शीट ली है। अगर हम इस तरह की प्लास्टिक लेते हैं तो इसके ऊपर हमें तेल लगाने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं होती है। इसके ऊपर हम बिना तेल लगाए ही पापड़ बना सकते हैं। बहुत से व्यूवर्स हमेशा पूछते हैं कि पापड़ के अंदर से तेल की थोड़ी सी स्मेल आती है बाद में, तो हम इस तरह की प्लास्टिक के ऊपर जब पापड़ सुखाएंगे तो इसमें हमें तेल लगाने की ज़रूरत नहीं होती है। लेकिन अगर हम इस तरह की प्लास्टिक शीट लेते हैं तो इसके ऊपर तेल लगाना बहुत ही ज़रूरी हो जाता है। इस प्लास्टिक के ऊपर बगैर तेल लगाए आपका इस तरह से घोल वाला पापड़ नहीं निकलता है। तो यहाँ पर इस प्लास्टिक शीट के ऊपर मैंने थोड़ा सा तेल लगा लिया है और अब पापड़ बनाना शुरू करते हैं।
पापड़ मैं यहाँ पर धूप में बना रही हूँ, तो इस तरह से हम आधा चम्मच लेंगे और डाल देंगे। पापड़ इस तरह से आधा चम्मच लेना है और डाल देना है। इसे बहुत ज़्यादा पतला नहीं फैलाना है।
यहाँ पर सारे पापड़ मैंने बना लिए हैं। 58 पापड़ बने हैं। आप वीडियो रोक कर काउंट कर सकते हैं। पापड़ का घोल थोड़ा पतला है तो हम इसे चार घंटे के बाद पलट देंगे। पापड़ सूख गए हैं और इन्हें सूखने में दो दिन का समय लगा है। आप देख सकते हैं जिन पापड़ में हमने लाल मिर्च डाली थी और हरा धनिया डाला है, इनका कलर थोड़ा सा चेंज है, अलग है। और ये पापड़ जिनमें हमने सिर्फ नमक डाला है ये बिल्कुल सफ़ेद हैं। तेल मैंने गर्म होने के लिए रख दिया है और अब पापड़ तल लेते हैं। आप देख सकते हैं पापड़ का कलर कितना अच्छा आया है। आप देख सकते हैं पापड़ के अंदर आलू के लच्छे कितने अच्छे से और साफ-साफ दिखाई दे रहे हैं। हरा धनिया वाले पापड़ भी तल लेते हैं।
दोनों तरह के पापड़ मैंने यहाँ पर तल लिए हैं और अब मैं आपको इसे तोड़ कर दिखा रही हूँ। इसकी आवाज़ से आप पता कर सकते हैं कि पापड़ कितने खस्ता और कुरकुरे बने हैं। पिछले साल भी मैंने पापड़ की कुछ रेसिपी शेयर की थी जिन्हें काफ़ी ज़्यादा पसंद किया गया है। अगर आपने वो रेसिपी नहीं देखी है तो प्लेलिस्ट की लिंक मैं साथ में दे रही हूँ, उन्हें भी देखिए। आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आई हो तो इसे लाइक कीजिए और भी इस तरह की रेसिपीज़ देखने के लिए मेरे चैनल Kavita's Indori Zayka को सब्सक्राइब कीजिए।